गुड इवनिंग एवरीबॉडी, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल FantasyArena में। आई होप आप टेलीग्राम चैनल पे हो FantasyArena के, हमारी इंटरेस्टिंग डिफरेंशियल और लास्ट मिनट अपडेट्स एंजॉय कर रहे हो। कल की तबाही आप सबने देखी और आई होप आपने भी पूरे मज़े उठाए होंगे। क्या ज़बरदस्त मैच गया, सिक्सटी थाउजेंड प्लस सिर्फ सेकेंड इनिंग्स में और फर्स्ट इनिंग्स का कोई भी ऐसा कॉन्टेस्ट नहीं था जो मैं हारा हूँ। ऑलमोस्ट एक ड्रीम टीम, सिर्फ कीपर बदल देते तो ड्रीम टीम थी। और जो ग्रैंड लीग्स में लगाया, बस एक प्लेयर की वजह से ग्रैंड लीग्स में हुए और ऑलमोस्ट सारी टीम्स, सभी टीम्स विनिंग जोन में और इन्वेस्टमेंट से ज़्यादा ही मिला, नुकसान हुआ नहीं। और स्मॉल लीग में थ्री मेंबर हो, फोर मेंबर हो, फाइव मेंबर हो या टेन मेंबर, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा। हेड टू हेड से लेके हर एक लीग आराम से जीते थे। और ये सब अपडेट हुआ था इंस्टाग्राम mayankglt पे और बहुत ही क्लियर कट इंटरेस्टिंग चीज़ें मैंने आपको कल बताई थी। आई होप आपको फ़ायदा हुआ होगा, कमेंट करके ज़रूर बताना। और जहाँ पे भी हो ट्विटर इंस्टाग्राम भेज दिया करो भाई, अच्छा लगता है मेहनत देख के, क्योंकि कल बहुत क्लियर कट स्ट्रैटेजी थी। अगर इंग्लैंड पहले बॉलिंग करे, एक्लेस्टोन और सिवर कैप्टन वाइस कैप्टन बनती हैं, और एग्जैक्टली मैंने भी वही किया था जो मैं बताता हूँ। नॉर्मली मैं रिस्क थोड़ा सा लेने में विश्वास रखता हूँ, मज़ा आता है और मैं रिस्क ही लेता हूँ, नहीं तो सेफ वाले भी बुरा नहीं करके गए होंगे इस मैच में। तो ये ज़बरदस्त था। उसके साथ और ज़बरदस्त चीज़ें हुई हैं, मतलब उसके बाद उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद आईपीओ का लिस्ट नाम आया और भाई साहब डाइवर्सिफिकेशन अगर आप ऐप्स पे जैसे करते हैं हम गेम्स ही BalleBaazi और Fantasy Akhada पे सब लोग कर रहे हो, आप बहुत अच्छा खेल रहे हो, पता है मुझे, हमारे ऑथर्स भी रैंक पे रैंक ला रहे हैं, तो बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस चल रहा है। लेकिन उसके बाद लोगों के आई पी ओज़ की आई पी ओज़ की लाइन लगी हुई है, तो भाई बहुत सारे आई पी ओज़ आ रहे हैं और जो आई पी ओ मतलब मिलना बहुत मुश्किल हो गया वो हमारे जी एल टी फैमिली में आ रहा है। क्या बात है, मज़ा आ गया देख के। तो ऑल द बेस्ट लिस्टिंग के लिए। बस ये है कि हंड्रेड परसेंट तो कुछ नहीं होता, लेकिन नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट आप लोग के मज़े हैं। बस ये कुछ उल्टा सीधा ना हो जाए मार्केट में, तब तक सब बढ़िया। अगर नॉर्मल जाता गया, भावेन हो गए, जयेंद्र भाई हो गए, इवन बंसी पटेल जी हो गए, आप जाओ टेलीग्राम पे देखो, समझ आएगा क्या कर रहे हैं। मंडे विद मयंक वापस आ गया, तो हर मंडे को एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल आपको गट शॉट पे मिलेगा, जो मैगजीन है, आ, मतलब बहुत ही रिनाउंड मैगजीन है वो, और उसका भी लिंक FantasyArena टेलीग्राम पे। तो भाई अब आते हैं अपने मैच पे। तो देखो साफ सीधी बात, ओडीआई मैच चल रहे हैं, जितने जितने वेरिएशन होने थे ओडीआई में सब हो चुके हैं। ग्राउंड अब स्टेबलाइज हो गया, पिछला मैच नया वेन्यू पे हुआ, बस अगर चेंज होगा तो playing 11 में, और वही आपका सब कुछ डिसाइड करेगा, क्योंकि अभी जो लोग टीम बना रहे हैं वो पिछले मैच या फिर परसेंटेज देख के बना रहे हैं। लेकिन जैसे ही playing 11 में जो चेंजेस होने चाहिए अगर वो होते हैं तो आप देखोगे एक अनोखी चीज़ कि जो सेलेक्ट सिलेक्शन परसेंटेज बहुत जल्दी बदलेगा। तो आपको चिपके रहना है टेलीग्राम या फिर इंस्टाग्राम mayankglt या टेलीग्राम FantasyArena पे। playing 11 आते ही आपका दिमाग की घंटी बजनी चाहिए, जैसे कल इंडिया इंग्लैंड में हुआ, क्योंकि वेन्यू वही है नॉर्थ साउथ एंटी का। पिछले मैच में भी बड़ी बेरहमी से हराया है वेस्ट इंडीज़ ने पाकिस्तान को, और अब मतलब डोमिनेट कर रहा है वेस्ट इंडीज़ बुरी तरीके से विमेंस मैच में भी। यहाँ पे हालांकि उतना कुछ अलग नहीं हुआ है। यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ में आपको पिछले, मैं फिर से कह रहा हूँ आपसे, बार बार ये कहता हूँ, जब मैं एक वीडियो बनाता हूँ बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। वो वीडियो देख के आओगे जितने पहले उतना अच्छा रहेगा आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए। पिछली बार मैंने बहुत ही clear cut Hayley Matthews Stafanie Taylor बोला, स्टेफनी टेलर खेली नहीं, ऑटोमेटिक चॉइस बन गई हेली मैथ्यूज़ और तबाही आपने फिर से मचाई थी। और उसके अलावा अनीसा मोहम्मद फिर से हेली मैथ्यूज़, और अब एक नई प्लेयर आई हैं, नई तो नहीं है, पिछले टी ट्वेंटी में भी खेली थी, लेकिन बड़ी बात है स्टेफनी टेलर को शायद इंजरी है जिस वजह से नहीं खिलाया था। सी हेनरी आई, और सबसे अच्छी बात पता है कि अगर वेस्ट इंडीज़ की बॉलिंग फर्स्ट आती है तो ये मैच अच्छा हो सकता है, लेकिन अगर वही चीज़ पाकिस्तान की आ जाएगी तो थोड़े से वेरिएशन करने पड़ेंगे हमें। बॉलिंग फर्स्ट में सी हेनरी एक अच्छी चॉइस है क्योंकि ये इस आखिरी के पाँच ओवर में दो तीन ओवर डाल रही हैं, पिछले मैच में ऐसा देखा गया। सामने से अगर आपको याद हो, मैंने आपको एक प्लेयर का नाम बताया था जो कोई नहीं ले रहा था, उमाइमा सोहेल। क्यों बताया था? वजह थी क्योंकि ये बॉलिंग भी करा रही थी और बैटिंग में चौथे नंबर पे बैटिंग कर रही थी। इन्होंने क्या किया, सिक्सटी टू रन बनाए और अपने पाँच छः ओवर भी डाले, ध्यान रखना। अब तीसरी चीज़ जो हमारे, हम जिस वजह से ये सोच रहे थे कि काइसिया नाइट को ले या मुनीबा अली को, क्योंकि मुनीबा अली कीपिंग नहीं कर रही थी, सिदरा नवाज़ कर रही थी, लेकिन सिदरा नवाज़ को खिलाया नहीं गया पिछले मैच में। और अगर आपको याद हो, जैसे हमने बोला था सिदरा अमीन एक प्लेयर है, सिदरा नवाज़ अलग है, सिदरा अमीन तबाही मचा रही है, उन्होंने ए मैच में खिलाया गया और वहाँ पे उन्होंने बहुत अच्छा खेला, और यहाँ पे मुनीबा अली से कीपिंग कराई गई। तो वो जो हमारा था कि मुनीबा अली कीपिंग करेंगे कि नहीं, वो पिछले मैच में उन्होंने करी, ठीक है। उसके बाद निदा दर, मुझे बैटिंग में अगर आप मुझसे पूछोगे स्कोर वाइज ना देख के आप ये बताओ सबसे अच्छा कौन दिखा बैटिंग में, तो निदा दर सबसे सबसे साउंड लगी जो बैटिंग कर रही थी। उसके बाद मुनीबा अली और उमाइमा सोहेल एक जैसी। हाँ, जो जवेरिया खान है जो इनकी सबसे बड़ी प्लेयर है, वो थोड़ा सा फॉर्म में आते हुए दिख रही हैं, तो एक आध ग्रैंड लीग टीम्स में आप अगर सेकंड बैटिंग करें खासकर आप ट्राई कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन छोड़ देना, भूल जाना, जैसे कल डैनियला वाइट के साथ किया था। लेकिन डैनियला वाइट थोड़ी सी ज़्यादा इक्विप्ड प्लेयर मानूंगा, थोड़ी सी ज़्यादा टैलेंटेड प्लेयर हैं जवेरिया से, तो फिर उतना तबाही एक्सपेक्ट मत करना। लेकिन हाँ ये है कि थोड़ा सा फॉर्म में आते हुए दिखें इस मैच या अगले मैच में पच्चीस बीस पच्चीस रन बनाते तो वही फॉर्म है वुमेंस क्रिकेट में। मुझे उनके लिए उससे उतना लगता है कि उतना एक अच्छा स्कोर है, क्योंकि अभी दस बारह ही बना पा रही हैं, बीस पच्चीस जैसे हो गया तो उनका परफॉर्मेंस डबल हो गया एक तरीके से। उसके बाद एक प्लेयर हैं जो पहली बार खेली पिछली पिछले मैच में, उन्होंने मुझे बॉलिंग बैटिंग दोनों से इंप्रेस किया, वो थी रमीम शमीम। नाम बड़ा रंगीला सा है, मतलब एकदम मैचिंग मैचिंग सा। रमीम शमीम ने डिसेंट करा, फातिमा सना एज ऑलवेज ठीक रही हैं, एक विकेट। और जो अगर आप मुझसे पूछो कि एक बॉलर जिसको जो सबसे अच्छा कर रहा पिछले मैच में पाकिस्तान की तरफ से, वो मुझे लगी अनम अमीन और उसके बाद निदा दर। तो निदा दर तो मेरे पूरे पिक्चर में और सबके पास ही होंगी, कोई अलग नहीं। लेकिन अनम अमीन एक ऐसी प्लेयर है जिसको कम लोग लेंगे। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, ये काफ़ी एक्यूरेट बॉलिंग करा रही थी और सबसे अच्छा इकोनॉमी रेट इन्हीं का था जितनी भी बॉलिंग, जितने भी बॉलर्स ने बॉलिंग कराई। वेस्ट इंडीज़ की तरफ से प्लेयर्स ऑलमोस्ट आपको पता है। अब क्योंकि स्टेफनी टेलर खेली नहीं तो इन्होंने बैटिंग ऑर्डर उलट पुलट कर रखा है। देंत्रा डॉटन नीचे आती हैं, कभी काइसिया नाइट आती हैं पिछले मैच में, ब्रिटनी कूपर आई, तो बैटिंग ऑर्डर पर भरोसा नहीं कर सकते आप। लेकिन हाँ, बॉलिंग इनका ऑलमोस्ट सर्टन है कि कौन करा रहा है। शकीरा सैलमन और कॉर्नेल में से एक कोई अच्छा परफॉर्म कर ही देता और एक विकेट लिया सैलमन ने, कॉर्नेल ने एक भी नहीं। उससे पहले स्टेफनी टेलर खेली मैथ्यूज शोना नाइट, उससे पहले स्टेफनी टेलर ए एलिन, उससे पहले स्टेफनी टेलर, और स्टेफनी टेलर का नाम मैं बहुत बार ले चुका हूँ पहले भी, लेकिन खेली नहीं थी। ठीक है, अगर खेलेंगी तो आपको देखना है, अदरवाइज यहाँ आना है और देखना है बैटिंग फर्स्ट और बॉलिंग फर्स्ट में क्या सिनेरियोज हैं। तो अगर बॉलिंग फर्स्ट आती है फिर से वही आपका सिनेरियो रहेगा कि आप ज़्यादातर हेली मैथ्यूज़ के साथ मेजरली जाएंगे और उसके बाद अपने बॉलर्स ज़्यादा रखेंगे वेस्ट इंडीज़ के। ये आपको अब तक तो पता ही लग गया। लेकिन अगर पाकिस्तान की बॉलिंग फर्स्ट आती है तो मैंने एक सिनेरियो लिख रखा है, ज़रा आगे देखो मैं क्या बताना चाहता हूँ। ठीक है, पाकिस्तान की अगर अभी तक तो चलो बैटिंग फर्स्ट है, अगर बॉलिंग फर्स्ट आती है तो मुझे जो कुछ प्लेयर्स अच्छे लगे हैं एक बार आप देख लो ज़रा। टी ट्वेंटी में ये वेन्यू यूज़ हुआ था, ये परफॉर्मर्स थे इसमें से, ये मैंने आपको पिछले मैच वीडियो में बताया था डिटेल में कि हेली मैथ्यूज़ अच्छी दिखी थी और उसके बाद कॉर्नेल ने अच्छी बॉलिंग करी थी टी ट्वेंटी में, लेकिन ओडीआई में विकेट नहीं मिला, बॉलिंग अभी भी ठीक कर रही थी। लेकिन अनीसा मोहम्मद थी जो तीन विकेट लेके बैठी थी, उन्होंने फिर से तीन विकेट लिए। हेली मैथ्यूज़ कंसिस्टेंट थी, उन्होंने फिर से दो विकेट लिए। और अगर परफॉर्मेंस में देखोगे तो शोना नाइट ने डिसेंट खेला, सी नेशन ने फिर से अपने वो पंद्रह बीस रन जो बनाती हैं वो बनाए, और ऐसा ही कुछ हुआ एग्जैक्टली। पाकिस्तान की तरफ से इस ग्राउंड पे जो हुआ था उसमें आ, कुछ रिपीट नहीं हुआ, बस एक चीज़ रिपीट हुई, फातिमा सना को विकेट मिला, डायना बेग ने बॉलिंग अच्छी करी, विकेट नहीं मिला, और निदा धर को भी विकेट नहीं मिला, बॉलिंग डिसेंट थी। ठीक है, अब जब बॉलिंग फर्स्ट आएगी तो मैं आपको बोलूँगा कि पाकिस्तान के आपको एटलीस्ट तीन प्लेयर्स लेने हैं, तो निदा धर सबके पास होंगी। मैं एक ए अमीन को लेके ज़रूर जाऊँगा, मुझे लगता है जो उनकी लेफ्ट आर्म स्पिन है थोड़ा सा ट्रबल कर सकती है, बहुत राइट हैंडर्स हैं सामने। और तीसरी प्लेयर डायना बेग, और अगर चौथे की तरफ जाना पड़े तो फातिमा सना। ये चार प्लेयर रख के आप जीएल टीम ज़रूर बना सकते हो, और स्मॉल लीग में भी तीन तो इनमें से लेके जाना है। ठीक है, उसके बाद खेलना शुरू करना अगर पाकिस्तान की पहले बॉलिंग आती है। बाकी वेस्ट इंडीज़ की बॉलिंग पहले आती है, पिछले वीडियो में जो डिस्कस किया वही रहेगा, कोई खास चेंज नहीं है। ठीक है, वेन्यू परफॉर्मेंस ओडीआई के हम देख चुके हैं, स्टेफनी टेलर क्लास है और सेकंड बेस्ट है हेली मैथ्यूज। तो स्टेफनी टेलर नहीं खेली, ऑटोमेटिकली हेली मैथ्यूज काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गई। शोना नाइट ओपन कर रही हैं साथ में। अब पिछले मैच में कूपर आई, क्या पता इस मैच में डॉटन आ जाए या काइसिया नाइट आ जाए, कोई भी आ सकता है। तो वेस्ट इंडीज़ की बैटिंग जो है वो थोड़ी क्लियर नहीं है, लेकिन एक प्लेयर जो पिछली बार आया और जो मुझे इंप्रेस करा खासकर उसकी बॉलिंग से, वो था सी हेनरी। उनकी अच्छी खासी डिसेंट सी पेस दिखी मुझे और सेकंड लास्ट ओवर भी कराया। तो अगर स्टेफनी टेलर नहीं खेलती हैं तो इनका रोल बढ़ जाता है, क्योंकि नहीं तो स्टेफनी टेलर अपने ओवर कराती हैं, तब सी हेनरी को उतनी बॉलिंग नहीं मिलती थी।
ठीक है, बाकी एस सेलमन और सी हेनरी, ये दो ऐसे प्लेयर हैं जो डिसेंट लगे देखने में बॉलिंग वाइज। लास्ट मैच में पाकिस्तान की तरफ से तो आपको ओ सोहेल, मुनीबा अली, निदा दर ये ठीक लगी, लेकिन जैसे मैंने कहा अगर पाकिस्तान पहले बॉलिंग करे एक टीम में ए अमीन और आर शमीम। अच्छा, शमीम का नाम मैंने वहाँ नहीं देखा टी ट्वेंटी में क्योंकि खेली नहीं थी, लेकिन इन दोनों में से कोई भी अलग आपके लिए परफॉर्म कर सकता है। आर शमीम थोड़ी बैटिंग भी कर लेती हैं, ये आपने देख लिया, और ए अमीन की लेफ्ट आर्म स्पिन है थोड़ी सी, तो ये दोनों में से आप किसी को भी स्विच करके ट्राई कर सकते हो और फिर आप जवेरिया को एक आध टीम में कर लेना, मतलब वही बीस पच्चीस भी बन गए तो बहुत बड़ी बात है। ठीक है, बाकी हेड टू हेड के मैं पुराने वीडियोज़ में ऑलरेडी बहुत बार डिस्कस कर लिया, अब तो पूरी गाथा बना दी है। ये है रिकॉर्ड्स, स्टेफनी टेलर यहाँ पे भी बहुत अच्छी हैं, बस आपको गो थ्रू करा रहा हूँ, लेकिन पुराने वीडियोस आई होप आप जीएलटी फैमिली हो, आपने देख रखे होंगे। यहाँ सिद्रा अमीन काफ़ी अच्छा करती हैं और ये मैं बहुत बार बता चुका हूँ कि सिद्रा अमीन और अब मुनीबा अली आ गई हैं इस लिस्ट में, और फिर हैं जवेरिया, तो जवेरिया बहुत पीछे चली गई हैं, लेकिन फिर भी ये टोटल है जो आपका सिनेरियो है। बॉलिंग में भी अनम अमीन जिनकी मैं ऊपर बात कर रहा हूँ उनका डिसेंट सा परफॉर्मेंस है। उसके बाद इवन सबसे अच्छा स्ट्राइक रेट अनम अमीन का ही है, अगर आप यहाँ से देखो, जैसे यहाँ है अनीसा मोहम्मद का, यहाँ है अनम अमीन का। ठीक है, ये इनिंग वाइज एनालिसिस है। अगर आप हेड टू हेड का इनिंग वाइज एनालिसिस देखना चाहते हो, जैसे ही टॉस हो एक बार यहाँ कूद के आ जाओ जल्दी से और देख लो भाई कौन सी इनिंग्स में किसने कैसा करा है आराम से। और ऐसे ही पाकिस्तान का देख सकते हो। पाकिस्तान का बहुत क्लियरली है, जवेरिया खान की सेकंड जब बैटिंग आती है तो थोड़ा सा बेटर खेलती हैं, नब्बे अट्ठावन तिरपन फिर सेवेंटी थ्री फिफ्टी एट नब्बे बना रखे। फर्स्ट बैटिंग में उनका हाईएस्ट स्कोर ही पच्चीस है, तो देख लो आपके सामने है। उसके अलावा मुनीबा अली ने बैटिंग फर्स्ट में तीन इनिंग्स बहुत ज़बरदस्त खेली हैं और सिद्रा अमीन जैसे मैंने कहा दो इनिंग्स खेल चुके हैं, एक नाइन्टी सिक्स फिफ्टी टू, पता नहीं ए साइड से एक्चुअल साइड में कब बुलाया जाएगा। और जैसे मैंने कहा अनम अमीन इकलौती ऐसी प्लेयर रही हैं जिन्होंने हर मैच में विकेट लिया है और इसीलिए मुझे अच्छी भी लगी पिछले मैच में जो बॉलिंग कराई उन्होंने, काफ़ी डिसेंट लगी उनकी बॉलिंग की, जो उनका जितने ओवर्स डाले बहुत अच्छी बॉलिंग करा रही थी जितनी देर कराया गया। ठीक है, अब चलते हैं अपनी टीम्स पे। तो भाई देखो अभी के लिए जो मेरी टीम दिख रही है आपको वेस्ट इंडीज़ फेवरेट बना के ही बनाएंगे, वेस्ट इंडीज़ फेवरेट बना के ही बनाऊंगा भी, लेकिन वेस्ट इंडीज़ बॉलिंग फर्स्ट करेगी तो ये टीम थोड़ी सी ज़्यादा अच्छा करेगी। अगर पाकिस्तान बॉलिंग फर्स्ट करती है जो अभी तक नहीं कर पा रही, तो जो मैंने आपको कहा अनम अमीन मैं लूँगा, निदा दर लूँगा, मे बी फातिमा सना, डायना बेग ले लूँगा तीसरा प्लेयर, और उसके बाद फातिमा सना और आर शमीम जो मैंने बताया आपको, इनमें से किसी के ऊपर जा सकते हैं, आ, किसी को ट्राई कर सकते हैं अपनी टीम में। बाकी ये अभी के लिए चार प्लेयर हैं जिसमें से अगर आप ध्यान से देखो तो मैंने तीन बॉलर ले रखे हैं, मतलब कुछ कुछ बॉलिंग मिल जाएगी, ये ही बैट इन तीन में से दो बैटिंग भी कर लेंगे और मुनीबा अली की कीपिंग के भी पॉइंट्स है। तो सब कोई ऐसा प्लेयर है जो दो काम करता होगा जिसकी वजह से मुझे थोड़े ज़्यादा पॉइंट्स मिल सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन बहुत क्लियर कट है, अगर स्टेफनी खेलेंगी तो हम स्टेफनी की तरफ देखेंगे, अदरवाइज हेली मैथ्यूज और निदा दर कोई दिक्कत नहीं है। और एक परसेंट एक बन, एक मैडम बंदी जिसका सिलेक्शन एट परसेंट है उसको मैंने ले रखा है, वो है सी हेनरी। लोगों ने नहीं लिया है, ध्यान रखना, मैंने अभी ले रखा है, लेकिन अगर स्टेफनी टेलर खेलेंगी तो तब देखूंगा मैं कि क्या करना है इस चीज़ को। जनता ने क्या किया, जनता ने बैट, बैटिंग भर ली है, B Cooper, Shona Knight, D Dottin, Ayesha Zafar सबको ले लिया, लेकिन मैं ऑलराउंडर्स की तरफ ही ज़्यादा रहूँगा और मुझे लगता है ड्रीम टीम में भी आज तीन ऑलराउंडर्स तो होने ही चाहिए, शायद क्या पता चार हो जाएं अगर स्टेफनी खेल जाए, नहीं भी खेलें तो सी हेनरी पहले बॉलिंग कर जाएँ तो वो भी आ सकती हैं यहाँ पे। बाकी ये टीम है जनता की पिछले मैच के हिसाब से। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। टेलीग्राम FantasyArena पे आ जाना लास्ट मिनट अपडेट्स के लिए और इंस्टाग्राम mayankglt पे बहुत तबाही मचा रहे हैं, बहुत अलग-अलग तरीके से हम पैसे आपको डाइवर्सिफाई करना सिखा रहे हैं और यही हमारा मोटिव है। आप इंडिपेंडेंट बनो तभी आप आगे बढ़ पाओगे, ज़िंदगी में सुकून से जी पाओगे। All the best.